क्या आप भी इंटरनेट पे लड़कियों की फ़ोटोज़ देख के मास्टरबेट कर रहे हैं? मैंने बहुत से ऐसे ऑनलाइन पेजेस देखे हैं जहाँ लड़कियों ने कोई फ़ोटो में भी फेक फ़ोटो डाल रखी होती है और ऊपर लिखा होता है contact me on this number, I will do this. क्या आप ऐसे ट्रैप्स में फंसते हैं और क्या आपको ये चीज़ें प्लेजर करती हैं? Stop. Hi, I am doctor Neha Mehta. मैं एक सेक्स काउंसलर हूँ और पिछले काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। अपनी हर वीडियो के माध्यम से सेक्स से जुड़ी सही जानकारी आप तक देने की कोशिश है। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सी वीडियोस के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। और अगर आप भी ऐसे फेसबुक पे फ़ोटोज़ देखते हैं या मे बी अपने फ्रेंड से फ़ोटोज़ मंगवा के मास्टरबेट करते हैं, रिलैक्स इट डाउन और मैं आपको बताती हूँ कि क्या सही तरीका है। बहुत बार हम जब ऐसे सेंशुअल फोटोग्राफ्स को देखते हैं और तो हमारा इमेजिनेशन सेक्शन बढ़ जाता है। हमें ऐसा शायद महसूस होने लगता है या हम ऐसा सोचने लगते हैं कि शायद मैं इसके साथ कर रहा होता या कर रही होती तो कितना ज़्यादा प्लेजरेबल होता। और फिर यहाँ से सर्कल शुरू होता है हमारे हाई इमेजिनेशन का, दैट इज़ बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन की इमेजिनेशन। अब क्या करते हैं लोग, अपनी एक्स वाई जेड फोटोज़ डालते हैं जिसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा जूम कर रखा होता है, फोटो शॉपिंग कर रखी होती है और आप उनके ट्रैक में फंस जाते हैं। वो आपके ऐसे नंबर्स दिखाएंगे, WhatsApp me on this, share my photo, like this, और आप बस घुस गए उसके अंदर। यहाँ से आपके इंटरनेट का एआई सिस्टम एक्टिवेट होता है, दैट मीन्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। उसके बाद आपको बार बार ऐसे ही ग्रुप्स या ऐसे ही फोटोज आने लगती हैं जो उसके थ्रू आपको ट्रैप में फंसाती हैं। अब इसके थ्रू आपसे पैसे लिए जाएंगे, आपकी पर्सनल आइडेंटिटी को हार्म किया जाएगा और आप फंस जाएंगे। अगर आपको लगता है मैम मैं तो ऐसा कुछ करता ही नहीं, मैं तो एक दो फोटोज़ देख लेता हूँ और मज़ा आ जाता है, बढ़िया है, बट डोंट डू इट. इसकी वजह से जब आप रियल सेक्स करेंगे तो आप उसको एंजॉय नहीं कर पाएंगे। Sex is important, masturbation is okay, pleasure is important, but इसका ये मतलब नहीं है कि इस तरीके से आपको नेगेटिव ट्रैक्स में फंसना है। स्पेशली जो इंट्रोवर्ट लड़के हैं या इंट्रोवर्ट लड़कियां हैं जो मे बी इतना खुल के बात नहीं करते, जिन्होंने शादी से पहले सेक्स के बारे में जाना ही नहीं है, तो उनको जैसे वो इंटीमेट वाली फोटोग्राफ्स कहीं से मिल जाती हैं या कोई ऐसे लड़का बहुत ही हैंडसम सा की फ़ोटो आ जाती है या लड़की की फ़ोटोज़ आ जाती हैं, हम उसी में ही अपनी इमेजिनेशन को स्टार्ट कर देते हैं, which is sometimes okay, but every time अगर आप उसके लूप में फंस रहे हो, आप एक्चुअली उन नंबर्स पे व्हाट्सएप कर रहे हो, फिर उनको ब्लॉक कर रहे हो, फिर अपना नंबर बदल रहे हो, it's absolutely wrong. Real sex and imagination, इसका अगर बैलेंस ख़राब हो जाए ना, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। ये इमेजिनेशन की गड़बड़ी ही तो है जब हमें किंक्स और फैटिशेस की तरफ हम पहुंच जाते हैं। Please take a stop before doing anything, क्योंकि जो हम अपनी फोटोग्राफ्स व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगा रहे हैं ना, लोग उनको भी देख के गलत कर सकते हैं। There are many people who send me messages and say ma'am आपकी फोटोग्राफ्स लोग मिसयूज़ करते हैं। There is no track to it. Track ये है कि हम अपने आप को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं इन फैंटेसीज से, which are really really important. Sex is about a feeling of love, it is not something जिसके लिए आपको गलत काम करने पड़े। यहीं रुको। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। बहुत ऐसी वीडियोस के लिए बने रहें, जुड़े रहें और आप जानना चाहते हैं इसका क्या सॉल्यूशन है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें ताकि मैं इस वीडियो का पार्ट टू लेकर जल्द हाजिर हूँ।